श्क्लें कम आंश पिए है आज कि वेडियों में आपको ने भी स्चावन है कि अर्थ फॉल्ड करते हैं और उसको कैसे दबेल भाई करेंगे कैसे mt662 अड्रों को डेंगे और अचिन वाले इस में में इस वीडियों को पूरा देखें और अगर आपके पास ground fault आगा तो कैसे आपको solve करेंगे पुछेज़ा how you will troubleshoot a earth fault and if there is a earth fault in your panel how you will solve it okay earth fault को ground fault भी कहते हैं तो देखिए इसका जो detail बजाता हूं मैं ground fault जो होता है actually वो हमारा हमारा जो wire है red and black जो wire जा रही है या उसमें जो screen जाड़ी earth thing वो जो चीज़ है ना जो यह दुनों चीज़ तीनों चीज़ यह किसी earth से short करता होता है मानले आपका जो आपका पास जो piping है उसमें या फिर आपका जो box से जो कि box में जादे होता है जहां पर box में हम लोग open करते हैं ना मतों जहां पर smog data लगाते हैं mcp लगाते वहां कहीं न कहीं से यह short करता हो earth thing को उसको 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 और फोल्ट हां कभी-कभी यह system में भी आता है यह पैनल के अंदर भी earth fault आते है और भी बैकर आते हैं बैकर कुस ही आता है और हो यह है या ओवर चार्ज हो आता है hard resistance बढ़ आता है तो उसका आलत में अर्थ-fault बैक्रिमर भी आता है तो इसका solution करेंगे हम आपको बता रहते हैं देखिए पहले अगर देखिए पहले हों में चकरना है कि यह एर्थ फोल्ट जो आ रहा है वह सिस्टम में अगर बताते हैं वह इंडिकेट्स करता है कि पोजिटिव नीगेटिव है न तो यह अगर बता दरहें है या लूप में इसके जानकारी के लिए आप लूप का जो केबल है वो यहां से रिमूब कर देया ना फिर दो है कि अभी भी है कि नहीं अगर इसका मत्तभ शिस्टम में है अगर चला गया इसका मत्तभ लूप में है ठीक अब अब अगर लूप में है तो कैसे सॉल्ब तो आप एक डिवाइस को खोल नहीं सकते कि बॉक्स को इसमें क्या करते हैं लोग कि यह क्लास है यह स्टार्ट है यहां पर रूप यहां पर रिटर्न है तो हम क्या करेंगे यह क्लास भाय देंगे आप 8600 डीवाइस है यहां से आप करेंगे तो आप क्या है है तो हाफ को यहां से ओपन कर देंगे यहां से अपन हो इसके बाद भी चेक करेंगे यहां अगर अंगर अगर पर रहा है अगर नहीं है तो जो उपन निकें उसके अंदर है और फोल एस इसी सर्कुट के बात करते हैं तो हम ने क्या किया कि हम इसको खोल दिये यहां पर से पैनल में लाकर क्लास भी कर दिया ठीक है न तो यह पावर पूरा में आ रहा है अब यहां से इसको उपन कर दिया सिर्फ यहां तक ढ़्याएं कि कि अभी मेरे फॉल्ट है या नहीं तो नहीं रहे घा पर यह दो अगया कि इसकेницы आगे खेंगघ। वागर बिम यहां और ना था और है इन दोनों दीवासिंगे जब यहां देखेंगे थे लिख परिंगे ने यहां पे पाइगा पॉजी टीव शौटिंग यहां नेगर चीज से वालेगा तो कोई बीन केबल हमारा जो हो सोटकरता होगा किसी ग्राउंड से किसी तर्च करता हो तो आप फिर उसको लगा देंगे तो यह आपका यह अर्थ फोल्ट जा जाएगा इसी तरह से जाने की इस फिरिदिंगों कहते हैं स्पिरिट करना है यह लूब को हाफ करना डिवाइड करकर करकर जो है हम इसको नाप यानि देखते हैं खोल कर लिए फिर चेक की ओपन के फिर चेक की है या नहीं है इस तरह से हमारा और फॉल्ट फिनिश हो जाता है और यहां से आप कर सकते हैं तो यह सीज़ा आप बाला सकत पूछता है जरूर अब बता दें पूरा है आप समझ जाएंगे तो आप बता देंगे अराम से इंग्लिश में या हिंदी में अगर हिंदी जानता हो तो तो यह होगी हमारा अर्थ फॉल्ट इसलिए सवाल पूछता है जरूर अर्थ फॉल्ट को यह सबसे बड़ा भाड़ी फॉल्ट चुकि इसको खोजने में बहुत टाइम लगता है और यह करना पड़ता है इसको इसलिए बड़े एक लूप का फॉल्ट यहांने कि वारिंग और यहां और यहां लगाते हैं यह उसी लोसकोप बोलते हैं कि यह सब्सक्राइब के जरिये से व्लटेज को चकरते हैं व्ल्टेज कितना आ रहा है तो उस व्लड डिवाइस लगाने पर बार और फॉल्ट आता है ना थांत किनेक्टिंग अधर एक्यूपमेंट एज आग और उसिलोस्कोप और यूस्पी तु दे पैनल कैन गीव एन अर्थ फॉल्ट तो यह हमने लिख के रखा था पहले तो यह हमारा अर्थ फॉल्ट इस तुरह के से भी आ सकता है कई भी मतलब यह भी हो सकता है इसका बदाने का तो आप ऐसे बदा दे उसको अर्थ फॉल्ट का तो हर इंट्यूवियर पूछता है अगर उसको कुछ का पता है के बारे में कुछ